छोटी सी व्हील चेयर नहीं है हमारे लिए, जो बस स्टैंड पे होती है सर, रेलवे स्टेशन पे होती है, एयरपोर्ट पे होती है, हमारे लिए संसद भवन में क्यों नहीं है? प्रधानमंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि दिव्यांग कह के उन्होंने कौन सी उपलब्धि हासिल की है?
हम्म
दिव्यांग कह के मुझे प्रधानमंत्री जी ने कौन सी उपलब्धि हासिल की है, मेरे को बताएं।
हम्म
तो यहाँ एक व्हील चेयर नहीं है छोटी सी, और उनके लिए आठ हज़ार करोड़ का, साढ़े आठ हज़ार करोड़ का विमान है।
हम्म
अगर प्रधानमंत्री जी ऊपर हाथ करे करें यूं तो मैं भेज देता हूँ, ठीक है, जैसे भी करके मैं अपना निकाल के थोड़ा थोड़ा, और अगले साल पाँच में भेज दूंगा।
हम्म हम्म। तो इस वक्त मैं भारत के संसद भवन में मौजूद हूं और बाबा साहब डॉक्टर ambedkar की जयंती है, तो बड़ी संख्या में लोग, उनके अनुयायी जो हैं वो उनको नमन करने के लिए यहाँ पहुंच रहे हैं। और मुझे यहाँ Rakesh जी मिले हैं जो हरियाणा से आए हैं और बाबा साहब को नमन करने के लिए भी पहुंचे, लेकिन इन्हें कुछ परेशानियों का सामना यहाँ ज़रूर करना पड़ा, उस पर हम बात करेंगे। Rakesh जी बाबा साहब को नमन करने के लिए आए हैं, तो जय भीम।
जी सर, जय भीम, जय भीम बोलूँगा पहले मैं।
बिल्कुल, जय भीम से ही हमारी शुरुआत होती है। <laughs>
मैं आया हूँ नारनौल डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ से, जो दक्षिणी हरियाणा होता है, मतलब हरियाणा का लास्ट हिस्सा है, ठीक है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
यहाँ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर से आया लगभग।
आप आए हैं तो अभी अंदर आप बाबा साहब की वो प्रतिमा पर फूल वगैरह चढ़ा चुके हैं?
जी जी, वो सब, वो सब चढ़ाया मैंने, लेकिन मेरे को कष्ट ज़्यादा हुआ।
हम्म हम्म
ये सोचकर हुआ कि एक प्रधानमंत्री के लिए एंटी मिसाइल गन, राफेल, और उनका कौन सा विमान आया था पीछे, वो सोलह आठ हज़ार करोड़ का दो आया था।
हम्म हम्म हम्म। अभी आठ हजार करोड़ के दो खरीदे हैं। हाँ हाँ।
लेकिन यहाँ एक छोटी सी व्हील चेयर नहीं है हमारे लिए, जो बस स्टैंड पे होती है सर, रेलवे स्टेशन पे होती है, एयरपोर्ट पे होती है, हमारे लिए संसद भवन में क्यों नहीं है?
हम्म हम्म
मैं यहाँ एक किलोमीटर से चल के आया हूँ और वापस भी जाऊँगा,
हम्म
तो ऐसा क्यों है? मेरा सीधा प्रधानमंत्री जी से सवाल है ये।
हम्म
प्रधानमंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि दिव्यांग कह के उन्होंने कौन सी उपलब्धि हासिल की है?
हम्म
दिव्यांग कह के मुझे प्रधानमंत्री जी ने कौन सी उपलब्धि हासिल की है, मेरे को बताएं।
हम्म
तो यहाँ एक व्हील चेयर नहीं है छोटी सी, और उनके लिए आठ हज़ार करोड़ का, साढ़े आठ हज़ार करोड़ का विमान है।
हम्म। तो आपने यहाँ पे जो लोग हैं उनसे ये पूछा था कि व्हीलचेयर है?
जी बिल्कुल, शुरू से मैंने वहाँ से, जहाँ से बैरिकेटिंग शुरू होती है, ऑटो वाले ने उतारा था, वहाँ से यहाँ तक हर एक इंसान से, सिक्योरिटी से, सीआरपीएफ से, दिल्ली पुलिस के जवानों से, सभी से पूछा, जो मेरे को मिला उसी से पूछा, लेकिन सभी ने यही कह के टाल दिया, मैं सिक्योरिटी पर्सन हूँ, मेरा काम नहीं है ये,
हम्म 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 हम्म। तो यहाँ मतलब है ही नहीं, अवेलेबल ही नहीं है।
नहीं अवेलेबल नहीं है।
तो आपको कुछ अगर आप रिक्शा वगैरह से आना सकते थे, रिक्शा वगैरह से आने दिया कुछ?
गेट नंबर दो यहाँ मिलेगी वहाँ मिलेगी नहीं, वो सब वो, वो बैन है, वो बैन है, हम पर्सनली लेके आ सकते कुछ भी अंदर।
हो गए। ओ, तो आप अपनी पर्सनल ला नहीं सकते और यहाँ पे उपलब्ध नहीं है।
नहीं है जी, नहीं है।
तो ये इतनी मुश्किल के बाद भी आप आगे आगे।
बिल्कुल आऊँगा, अगली बार फिर आऊँगा, लेकिन डिमांड रख के जा रहा हूँ, शायद अगली बार मेरे को व्हील चेयर मिलेगी।
हम्म हम्म
आशा रखता हूँ ये कि मेरे को मिलेगी।
बिल्कुल बुनियादी चीज़ है, बहुत महंगी भी नहीं आती है और भारत की संसद भवन में तो ये सुविधा होनी चाहिए।
जी जी। और अगर अगर प्रधानमंत्री जी ऊपर हाथ करे करें यूं तो मैं भेज देता हूँ, ठीक है, जैसे भी करके मैं अपना निकाल के थोड़ा थोड़ा और अगले साल पाँच में भेज दूंगा, ठीक है, ये मेरा प्रॉमिस है।
हम्म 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 <laughs> हाँ हाँ। ये देखिए Rakesh जी का एक तो ज़रूरत और दूसरा जज्बा, क्योंकि जब हम कहते हैं कि भारत के सभी लोगों को बराबरी भागीदारी का मौका मिलेगा तो उसमें हर आदमी आता है, हर आदमी को उसके मुताबिक सुविधाएं ज़रूर दी जानी चाहिए।
जी जी।
और आप जैसे जो भी व्यक्ति हैं जिन्हें शारीरिक रूप से थोड़ी सी मुश्किल होती है या बुज़ुर्ग लोग हैं जो बाबा साहब के अनुयायी हैं वो मिलने आए, तो उनके लिए आसानी का माहौल बनाना चाहिए।
हम्म। बनाना चाहिए, कंफर्ट होगा तो हमारा उत्साह बढ़ेगा, हम फिर आएंगे, एक बार नहीं चार बार आएंगे, समझे आप?
हम्म हम्म जी।
अगर मैं यहाँ संसद भवन ना आके किसी और जगह जाना चाहूँ तो मैं, मेरा अंदर से टूट चुका हूँ मैं कि मैं नहीं जा पाऊँगा, नहीं समझे आप?
हम्म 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 जी।
लेकिन अगर यहाँ पे सुविधा होती तो मेरा कहीं और जाने का एक विश्वास बनता, हिम्मत बनती कि थोड़ा सा मैं चलूँगा, थोड़ी सी मेरे को सुविधा मिल जाएगी।
हम्म हिम्मत बनती। हम्म
<laughs>
तो अभी आप मुझे लगता है कि करीब एक डेढ़ किलोमीटर आगे है और यहाँ से भी तो करीब करीब पाँच किलोमीटर आप पैदल चले आना जाना अगर कैलकुलेट करेंगे तो।
हाँ। हाँ, हो जाएगा इतना।
तो शरीर में परेशानी हो रही है आपके?
अब परेशानी तो है लेकिन चल लेंगे अब, और कोई है नहीं जरिया।
चलेंगे जरिया नहीं है।
बाबा साहब का कैलेंडर है, इसका सहारा लेके चला जाऊंगा,
हाँ जी बिल्कुल। देखिए ये ये प्रेम ये प्रेम है बाबा साहब के प्रति और तमाम मुश्किलों को झेलते हुए, दर्द को बर्दाश्त करते हुए लोग पहुंच रहे हैं।
इसी का सहारा है बस।
लेकिन ये सवाल ज़रूर भारत की संसद के जो कामकाज को देखने वाले लोग हैं, जो लोकसभा सेक्रेटेरिएट है, उन्हें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर इस तरह के आयोजन होते हैं तो यहाँ व्हील चेयर का इंतज़ाम ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि शारीरिक रूप से जो असक्षम लोग हैं उनको सुविधा हो, बुज़ुर्ग लोगों को या जिन्हें चलने फिरने में थोड़ी परेशानी होती है उनको ज़रूर सुविधा हो और वो बाबा साहब को देख सकें।
पानी पानी हो, फर्स्ट एड हो, लेकिन यहाँ कुछ नहीं है।
पानी हम्म यहाँ नहीं है। देखिए तो ये आ, होना चाहिए, अगर नहीं होता है तो बता दिया जाए और अम्बेडकरवादी खुद उसका इंतज़ाम कर सकते हैं। तमाम लोग यहाँ पर इस तरह के इंतज़ाम कर सकते हैं, जैसा Rakesh जी ने खुद भी कहा। ये हमारी भी मांग है, आ, भारत के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति उनको ये बात पहुँचाएँ और लोकसभा के जो सेक्रेटेरिएट हैं उनसे हमारी मांग है कि आप इस बात का ख्याल रखें कि इस तरह के आयोजन में व्हील चेयर भी ज़रूर हो, क्योंकि जब आप सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास की बात करते हैं तो उसमें Rakesh जी भी शामिल हैं और उसमें मैं भी शामिल हूँ। तो हमारे लिए इंतज़ाम करना आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है। इस रिपोर्ट में इतना ही। आप इसे शेयर करें ताकि ये बात आगे बहुत पहुंच सके, अन्य लोगों तक भी इस बात को ज़रूर पहुंचाएं। अगले वीडियो में मुलाकात होगी आपसे। जय भीम।